आज के बाद आप रेस्टूरेंट और बाहर से ये खाना बिल्कुल भूल जाएंगे जब आप घर पे बनाओगे साफ तरीके से और सस्ते में आज बनाते हैं एक ऐसी रेसिपी जो आज कल की जनरेशन को तो पसंद है ही बलकि हमें भी बहुत जादा पसंद है यानि सभी को पसंद है तो एक बोल में मैंने आधा कब पानी ले लिया है गरम इसमें डाल देंगे एक चमच शुगर और देड़ चमच के करीब मैंने तो हम इसे कवर करके 10 मिटे के छोड़ देते हैं ताकि यह एक्टिबेट हो जाये तब तक हम यहाँ प्रेपैरेशन करते हैं तो हम बना रहे हैं आज पूल आउट गालिक ब्रेड घर पे ब्रेड बी बनाएंगे और घर पे ही गालिक बटर बी बनाएंगे तो आधा कब मैं ले लिया है और इसमें फ्रेश धनिया आड़ कर देंगे डंडी समेथ ही आपको आड़ करनी है चॉपर में काम इतना जली हो जाता है कि यह जो गालिक बटर है दो मिनिट में ही घर पे बनके रेडी हो जाता है यह देखे चॉप कर लिया बिल्कुल भी इसके जूस नहीं निक लिया है रूम टंपरेचर वाला यह बटर है फिर भी मैं इसे कट कर लूँगी और एक बार 30 सिकेंड के लिए माइक्रोवेव कर लूँगी तक हलका सा मेल्ट हो जाए माइक्रोवेव नहीं है आप डबल बॉइलर के हिसाब से मेल्ट कर सकते हैं और जो गालिक और धनिया का जो मिक्स्यर था इसको मैं इसमें सारा का सारा डाल दूँगी आपको जितना स्ट्रॉंग गालिक का फ्लेवर चाहिए उतना आप गालिक डाल सकते हैं दो चमच मैंने चिली फ्लेक्स और दो चमच मैंने ओरिगैनो डाल दिया है और क्या बस अब मिक्स मिक्स और हमारा जो इंस्टिंट गालिक बटर है वो बनके रेडी है जो मार्केट के गालिक बटर से बहुत जादा टेस्टी लगता है इसमें कोई एसंस नहीं है हमने नाचरल गालिक डाला है और उसी के टेस्ट आपको आने वाला है अब मैं क्या करती हूँ एक बार इसको फिर से 30 सेकिंड के ल तो 30 सेकिंड हो चुके हैं फ्रेंस हो क्या बताओ बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है मेरे बच्चों को तो ये पराठे के साथ भी बहुत पसंद है तो मैं घर पे ही गालिक बटर बनाती हूँ तो ये देखी ये अचिता से मेल्ट हो गया है और बहुत अच्छे दा लेते हैं तो एक कप मैने मैदा लिया है और एक कप गहु का आटा अप सिर्फ मैदे में भी बना सकते सिर्फ गहु के आटे में भी यहा ठोड़ा से नबक cran µच मैंने ऑइल डाला है एक चमाच में ऑरी गैनो और एक चमाच चिली फ्लेक साखी हमारे जो ब्रेट का तो आपको खा के मज़ा जाएगा इसको mix का लेंगे और butter को freeze में रखें अभी हमें set butter चाहिए आगे के process में और यह जो east है देखें फूल चुका है यानि जाग उपर आ गया है यानि समझ जाए कि perfect activate हुआ है सारा का सारा इसमें एक साथ ही डाल दूँगी इतना लगेगा ही लगेगा अगर आप perfect measurement लेते हो तो इतने ही पानी में ये बन जाएगा friends ये दिखिए मैंने आटा लगा लिया है soft आटा लगेगा friends अगर आपको लगता है कि पानी कम पड़ गया है तो थोड़ा सा आप एक दो आटा लगा लेना है यानी soft आटा लगाना है आपको इसके बाद इस पे oil drizzle करेंगे और जो bowl है उसको भी oil से अच्छी तरह से grease कर लीजेगा ताकि ये आटा भी rise हो तो हमारे bowl से बाद में आराम से निकल जाए चिपक के waste ना हो हमारा आटा ये देखिए मैं अच्छी तरह से dough को भी grease कर लिया है oil से और soft आटा मेंने लगाया है अब इस आटे को हमें wrap कर लेना है या आप कपड़ा रख सकते हैं अगर आपके पास cling wrap नहीं है बट मैं wrap करना प्रिफर करती हूँ ताकि अंदर बिल्कुल भी हवा ना जाए और इसे ऐसी जगा पे आपको रखना है जहा size में double हो चुका है और ये दम soft भी हो चुका है ये देखे मैं अभी आपको बताती हूँ इसमें कितने अच्छे जाले आये हैं यानि आपके जो आपने जो east use किया था वो perfectly काम किया है देखे दम bread वाला texture दिख रहा है ना अब इसको हलके हलके से knead करूँगी अब इसे बहुत ब्रेड बना रहे हैं तो ऐसे bread बनाके आप इसे बेक कर सकते हैं बट मैं आज इसके garlic cheese pull out breads बना रही हैं तो अब मैं इसके 8 हिससे कर लूंगी फ्रेंज इक्वल हिससे आपको कर लेने हैं इस तरह से आप पिजा कटिर का भी यूज कर सकते हैं एक लोई ले ले ये देखे क इतनी अच्छी तरह से जाले बने है और इस तरह से फिंगर की हल्प से ही आप से इसे स्प्रेड करके यह रिखिए पूरी ओ जैसे आप इसको बना लें आपको अगर लगता है कि हातों से नहीं हो रहा है तो आप बेलन से भी बेल की कर सकते हैं यह प्रोसस बठ़ हातो से एजिली हो जाता है क्योंकि बहुत जादा सॉफ्ट आटा है और नहीं आपको सुखा आटा लेनी की ज़रुआत पड़ेगी है बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है क्योंकि अंदर हमने ऑइल बटर दाला था और उपर भी अच्छी तरह से हमने ग्रीस किया था तो इस तरह से आप सारे आपकी जो लोई है ब्रेट की उसको फैला ले हाटों की हल्प से या बेलन से और इसको हाफ में आपको कट कर लेना है जैसे कि मैं बता रही हूं आप नाइफ का भी यूज कर सकते हैं तो मैंने सारी ये जो ब्रेट की पूरिया है उसको मैंने हाफ-ाफ कट कर लिय और यहां मैंने लेलिया है garlic butter जो semi-set हो चुका है हमें एसा ही butter चाहिए इस recipe के लिए तो मैंने शेनेन लिया है फिर्ज में आप अप्लाई कशी तरह से इनल्य तरह से ताकी बहुत ऑफ लिए अगर आपको गालिक ब्रेट खाना पसंद है यह रेसिपी डेफिनेटली आपको ट्राइ करनी चाहिए बहुत ही बढ़िया बनती है आप जरूर जरूर ट्राइ करिएगा आप मार्केट से रेस्टोरेंट से डॉमिन नोस पिज़ार के गालिक ब्रेट भूल जाओगे गारंट चीज भी यूज़ कर सकते हैं मुझे वो मोजरिला पसंद नहीं है इसलिए मैंने प्रोसेस चीज का ही यूज़ किया है अगर आपको वो पुल आउट चाहिए जब आप खाते हो वो खिचाओ चाहिए चीज का तो आप मोजरिला चीज यूज़ करें तो एक साथ मैं चार य देखें मेरे यहां चार इस तरह के स्टाइक्स बनके रडी हुए हैं और देखते ही खाने का मन हुआ की नहीं और मुझे पानी आया की नहीं जरूर बताएगा तो इस टाइप से आपको इसको बना लेना है अब चलिए आगी का प्रोसेस देखते हैं तो इसके लिए मैंने ट्रे ले लिया है और इसमें पार्शमेंट पेपर या बटर पेपर आप लगा ले ताकि अच्छे तरह से डीमोल्ट हो जाएं और जो इसका प्लेन साइट था हाफ वो आपको नीचे रखते जाना है और एक दूसरे के साथ इसे चुपकाते जाना है यानि बहुत जादा प बच गई है तो मैं इसको थोड़ा सा पेपर को कम कर रही हूं यह देखे इस तरह से आप फोल कर सकते हैं और जगा बचने भी चाहिए क्योंकि यह फूलेगी फ्रेंस तभी पूरी जगा पूरा टिन का शेप भी ले लेगा तो इसलिए आपको थोड़ा सा बड़ा टिन ले इस तरह से यह आप कपड़े से भी कवर कर सकते हैं और इसे मैं फिर से माइक्रोवेव में ही रखूंगी गरम जगा पे आपको बेसिकली रखना है ताकि यह अच्छी तरह से फिर से फूल जाए अपना शेप ले ले और उसके बाद ही हम इसे बेग करेंगे इसे बोलते हैं प्रूफिंग तो देड़ घंटी के लिए मैं छोड़ दूँगी देड़ घंटा हो चुका है देख सकते हैं इस पर कितने वेपर्स है और चलिए चेक कर लेते हैं तो यह देखे अच्छी तरह से हमारी गालिक चीज पूल आउट ब्रेट्स फूल चुकी है यह देख रहे ह से राइस हुई है इस ने अपना काम कर दिया है अब आपको क्या करना है इसका जो उपर का लेयर है क्रिस्प ना बने सॉफ्ट बना रहे है उसके लिए आपको दूद ले लेना है और दूद आपको ब्रश कर लेना है अगर आपको उपर का क्रिस्पी चाहिए तो आप बट तो देखे फ्रेंज हमारी बेक हो चुकी है यह गालिक ब्रेड अब इसके उपर मैं फिर से मिल्क वाश दे रही हूं ताकि वह सॉफ्टनेस बनी रहे आप चाहे तो बटर भी अप्लाई कर सकते हैं बट मिल्क से काफी सॉफ्ट बनी रहती हैं तो देखते ही बनाने का मन कि नहीं और मुह में पानी आया कि नहीं जरूर जरूर कमेंड करके बताएगा मार्केट से रेस्टोरेंट से बहुत जादा टेस्टी यह गालिक चीज पूल आउट ब्रेड बनी है और मेरे बच्चों ने कहां आपने एक ही क्यू बनाई आपको बहुत सारी बनानी थी और म से खाते जाओगे तो पार्टी इसके लिए वोकेशिंस के लिए परफेक्ट रेसिपी है और बहुत ही फ्रेश टेस्ट आता है इसका गालिक का अगर आपको गालिक का फ्लेवर परसंद है तो यह रेसिपी 100% ट्राइब करें सॉफ्ट है माउट मेल्टिंग है और सूपर य प्रेश परसंद है बार्टी इसके लिए और सूपर आपको गवब करें साथ आता है